जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, नव ग्रहों में गुरु बृहस्पति को गुरु का दर्जा प्राप्त है और सभी देवताओं के गुरु ये बृहस्पति माने जाते हैं। ये ज्ञान के, सलाह के दाता हैं। बड़े बुजुर्गों, वरिष्ठ अधिकारियों की कृपा गुरु की कृपा से ही संभव हो जाती है। यदि आपकी कुंडली में गुरु शुभ है तो आपको हर तरह की परिस्थितियों में सहयोग प्राप्त होता है। गुरु जो हैं वो आपके आर्थिक स्थिति के कारक ग्रह हैं, वो आपकी संतान के, आपके दाम्पत्य जीवन के, पारिवारिक जीवन के कारक ग्रह हैं। और गुरु जो हैं ये ज्ञान और संपत्ति के कारक ग्रह हैं। ये आपके बदलाव, आपके जीवन में बदलाव लेकर आते हैं, आपके जीवन में परिवर्तन लेकर आते हैं। और अभी जो राशि परिवर्तन, जो गुरु का राशि परिवर्तन है वो होने वाला है, जो कि बहुत ही अहम है, क्योंकि शनि और गुरु सबसे बड़े राशि परिवर्तन इन्हीं दो ग्रहों का माना जाता है और इनका प्रभाव बहुत अधिक देखने को इस दौरान मिलेगा। इस 20 नवंबर को, 20 नवंबर 2020 को गुरु अपनी राशि धनु राशि से निकलकर शनि की राशि मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं और मकर राशि में पहले से ही शनि विराजमान है, तो शनि के साथ गुरु की युति होगी। ये परिवर्तन 20 नवंबर से 5 अप्रैल 2021 तक रहेगा। वैसे तो ये जो राशि परिवर्तन है ये सभी राशि वाले लोगों के लिए कुछ ना कुछ खास लेकर आया है, कुछ ना कुछ ये इन सभी लोगों को देखा जाएगा। लेकिन इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सिंह राशि की, कि सिंह राशि के लोगों के लिए गुरु का ये राशि परिवर्तन कैसा रहेगा, किस तरह के परिवर्तन आपके जीवन में इस दौरान देखने को मिलेंगे, किन किन चीज़ों में आपको गुरु लाभ देने वाला है और क्या क्या चीज़ों को बढ़ाने वाला है, तो सारी चीज़ें जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों, सिंह राशि की बात कर रहे हैं और सिंह राशि के लोगों के लिए, सिंह लग्न हो या राशि हो, उनके लिए गुरु का ये गोचर उनके छठे भाव में होगा। छठे भाव में ये गोचर है। हालांकि ये भाव जो है ये शत्रु का भाव है, ये पीड़ा का भाव है, लेकिन गुरु का ये गोचर आपके लिए बेहद अनुकूल नजर आ रहा है। ये जो अब इसका प्रभाव होगा ये आपके जीवन के लगभग प्रत्येक क्षेत्र में इस गुरु के गोचर से लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ गुरु की दृष्टियां भी आपके लिए बेहद शुभ है, पंचम भाव पर, दसम भाव पर। और जब गुरु की दृष्टि कर्म को देखती है, गुरु कर्म को देखता है, तो देखिए कर्म का प्रभाव बहुत अधिक होता है। सबसे बड़ी चीज़ तो देखिए गुरु की जो दृष्टि होती है उसमें अमृत होता है, यानी कर्म पर ये अपनी अमृत दृष्टि डाल रहा है, तो हर कर्म आपके प्रभावित होगा, हर कर्म आपको सुख देने वाला होगा।
इस दौरान मकर राशि में जो गुरु का ये गोचर है, ये आपके ज्ञान में बढ़ोतरी करेगा। ये आपको एक ऐसी समझ देगा, बिजनेस करने की समझ देगा, आपको अपने कार्य को बढ़ाने की समझ देगा। विद्यार्थियों के लिए सबसे अधिक ये गोचर रहने वाला है। बाहर जाना, बाहर जाकर पढ़ाई करना, बाहर जाकर नौकरी करना, विदेश में जाने का योग बड़े अच्छे ही बनाएगा। इस दौरान घर परिवार में किसी नए मेहमान के आगमन का योग भी बना हुआ है, या तो आपके घर परिवार में विवाह के योग हैं जिसके दौरान कोई नया मेंबर आपके घर में आ सकता है, या फिर संतान प्राप्ति का जबरदस्त योग है, यानी नए मेहमान के आगमन का बहुत अच्छा योग इस दौरान बना हुआ है। आपको लाभ भी निश्चित रूप से देखने को मिलेंगे और इस दौरान आपको सबसे बड़ा जो आपके लिए काम होगा वो होगा धन को संचित करके रखना। यदि इस राशि के व्यापारियों की हम बात करें तो इस दौरान व्यापारियों को अपनी यात्रा से बेहद लाभ मिलेगा। जो किसी ऐसे काम से जुड़े हुए हैं, यात्रा के काम से जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये जो गोचर होगा ये सबसे अधिक लाभदायक होगा। वैसे भी ये जो वर्ष है 2020, ये तो महामारी की वजह से निकल गया, लेकिन गुरु के गोचर से अब नए वर्ष में आपके रुके हुए कार्यों में बढ़त देखने को मिलेगी। वैवाहिक जीवन भी आपका अनुकूल नजर आ रहा है। इस दौरान आपको अपने जीवन साथी का हर काम के सिलसिले में भरपूर सहयोग की प्राप्ति होगी। नौकरी करने वाले लोगों के लिए अपने कार्यस्थल पर थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी होगी। थोड़ी सी सावधानी रखते हुए आपको अपने काम को करना होगा। देखिए, छठे भी, छठे भाव में जब भी गुरु आता है तो पैसे की वजह से कोई काम नहीं रुकता है, लेकिन यहाँ आपको सावधानी रखनी होगी, होती है। अपने जो शत्रु हैं उनसे थोड़ी सावधानी रखनी होती है। इस दौरान नौकरी में बदलाव के योग भी आपके लिए बनेंगे, लेकिन किसी भी बदलाव को जब आप करते हैं तो उससे पहले आप अच्छी तरह से अपने जो, जो बदलाव है उसके बारे में आपको ज़रूर सोचना होगा। इस दौरान स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखना है, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं और प्रेम संबंध में आपको थोड़ा सा, सावधानी ज़रूर रखनी होगी। प्रेम संबंध के सिलसिले में यहाँ कुछ ज़रूर तनातनी हो सकती है, तो यहाँ थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। अगर आपको स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियाँ थी तो वो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ आपकी ठीक होती हुई दिखाई देंगी। आर्थिक तौर पर आपको मजबूती मिलेगी। उनसे जुड़ी हुई, आर्थिक तौर से जुड़ी हुई जो चिंताएं हैं उनसे मुक्ति मिलेगी। हालांकि लेन देन जब भी आप करेंगे तो लेन देन करते समय आपको थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी होगी। जब भी आप किसी अच्छे काम के लिए जाते हैं, बड़े काम के लिए बाहर जाते हैं, तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, अपने पिता का आशीर्वाद लेकर आप जाएं। इस दौरान पिता का आशीर्वाद आपके लिए आपके सभी कामों को बनाने वाला नजर आएगा। ये समय इस इन तरहों से आपके लिए बहुत अच्छा होगा। बेरोजगार लोगों के लिए अच्छा होगा। युवाओं को नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं, नए रोजगार के अवसर मिल सकते हैं, नया स्टार्टअप शुरू करने के अवसर मिल सकते हैं।
और आपके जो बड़े बुजुर्ग हैं वो आपका मार्गदर्शन भी कर पाएंगे, आपका मार्गदर्शन करेंगे, आपको सम्मान भी प्राप्त होगा और वो अपने कार्य को अच्छी तरह से कर पाएंगे। इस दौरान सिंह राशि के लोगों के लिए किसी महिला मित्र की सहायता बहुत काम आएगी। किसी महिला मित्र की सहायता से आपको बड़ा अच्छा धन लाभ हो सकता है। बिजनेस में नए अवसर आपको उनकी वजह से प्राप्त हो सकते हैं। तो जहां आप जॉब करते हैं, आप जहां आपके कार्यक्षेत्र में महिलाएं हैं तो उनका सम्मान आप सबसे ज़्यादा करें। महिलाओं का सम्मान आपके लिए इस समय काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके अलावा पेट संबंधी भी कुछ परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। तो पेट संबंधी कुछ भी आपको परेशानी होती है, इसके लिए आपको अपने खान पान पर एक तो ध्यान रखना होगा, पौष्टिक आहार आपको लेना होगा, क्योंकि धन की दृष्टि से अच्छा है, पारिवारिक दृष्टि से अच्छा है, लेकिन स्वास्थ्य को कहीं ना कहीं आपके यहाँ ध्यान देने की आपको आवश्यकता होगी। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में सेटल होना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपके लिए ये अच्छे योग बनेंगे, क्योंकि यात्राओं को, यात्राओं का, परिवर्तन का, बदलाव का ये दौर शुरू होने वाला है गुरु की कृपा से। तो इस दौरान कई तरह के बदलाव आपको अपने जीवन में देखने को मिलेंगे और इन बदलावों से आपको लाभ भी होगा। इस विद्यार्थी इस दौरान जो इस राशि के विद्यार्थी हैं, जो इस राशि के हायर एजुकेशन वाले बच्चे हैं, उनके लिए समय सबसे अनुकूल रहेगा। उनकी पढ़ाई किसी वजह से बंद थी जिन लोगों की, वो पढ़ाई आपकी शुरू हो सकती है। इस राशि के जो छोटे बच्चे हैं वो अपनी पढ़ाई में बड़ा अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। तो हर तरह से ये आपके लिए अनुकूल है। इस दौरान आपको कुछ उपाय भी ज़रूर करने चाहिए जो आपके लिए काफ़ी अच्छे साबित हो सकते हैं। एक तो आपको शिवलिंग पर प्रतिदिन जल चढ़ाना है और ज़रूरतमंद लोगों को गेहूं और हल्दी का दान करना है या फिर गरीबों को आपको भोजन कराना है। ये जो उपाय होंगे ये गुरु को मजबूत करेंगे और गुरु का जो पूरा प्रभाव है वो आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।